आज हम लोग सीखेंगे class eighth NCERT book exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन है three consecutive integers add up to 51, what are these integers. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपको इस वर्ड का मतलब पता हो तो। तो कॉन्जिक्यूटिव मतलब होता है जो नंबर्स लगातार आते हैं। लगातार मीन्स जैसे five, sorry three four five, nineteen twenty twenty one, तो ए, इनके बीच में एक भी नंबर नहीं होना चाहिए, ये कॉन्टिन्यूसली होने चाहिए। इनको कहते हैं कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। तो क्वेश्चन है तीन कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स हैं। इंटीजर्स का मतलब वो नेगेटिव भी हो सकते हैं और पॉजिटिव भी हो सकते हैं, जिनका sum which adds up to 51, जिनको प्लस करके 51 आए, इंटीजर्स बताओ। तो सबसे पहले देखो, let the first consecutive number be x, ठीक है, पहला जो नंबर है उसको x ले लो। तो दूसरा ऑब्वियसली अगर एक x है तो उसमें प्लस वन करोगे तभी दूसरा नंबर बनेगा, उसमें फिर प्लस वन करोगे तो तीसरा नंबर बनेगा। तो अगर एक x है तो दूसरा x प्लस वन होगा, अगर दूसरा x प्लस वन है तो ये x प्लस टू होगा, यानी इससे दो ज़्यादा। तो तीनों नंबर्स हो गए आपके x, x plus one and x plus two. तो इन तीनों का सम है 51। तो आपकी इक्वेशन कुछ ऐसे बनेगी, x यानी first number, x plus one ये second number, plus x plus two ये आपका थर्ड नंबर। तो first number, second number, third number तीनों को किया हमने प्लस इक्वल्स टू 51। तीनों का समेशन जो है, इनका जो एडिशन है वो 51 है। तो अब आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो। x, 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 three x है, one and two plus three equals to fifty one. तो यहाँ से 3 आप कॉमन लो, कॉमन भी नहीं लेना, तो three x equals to fifty one minus three, तो three x equals to forty eight, x equals to forty eight by three which means sixteen. तो x की वैल्यू 16 आई, यानी कि आपका फर्स्ट नंबर जो है, फर्स्ट नंबर जो है 16 है। सेकेंड नंबर x प्लस वन है तो ये होगा sixteen plus one that is seventeen. Third number x plus two है, sixteen plus two that is eighteen. तो यही तक क्वेश्चन करके मत छोड़ देना, आपके, आपको आगे के दो नंबर्स और निकालने हैं क्योंकि तीनों नंबर पूछे हैं। व्हाट आर दीज इंटीजर्स, तीनों इंटीजर्स पूछे हैं।